SSC CGL 2023 में टोटल 39 पेपर हुए हैं। ये है पेपर नंबर जो भी है 6 है। 5 पेपर ऑलरेडी कंप्लीट कराया जा चुका है। पेपर का डेट है 17 जुलाई Shift 2। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पीडीएफ और पीडीएफ सॉल्यूशन चाहिए तो इस वीडियो के लास्ट में मैंने क्या किया हूँ, टेलीग्राम कैसे ज्वाइन करना है, टेलीग्राम ऐप, टेलीग्राम चैनल मेरा, वो प्रोसेस बताया गया है। आप लास्ट में जाओगे प्रोसेस मिल जाएगा इस वीडियो के लास्ट में, वहां से आपको ज्वाइन करते ही PDF as well as PDF solution भी मिल जाएगा। देर नहीं करते हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन में क्या कहा गया है, the length of three side of a triangle are 30, 42 as well as x and x, which of the following is correct. ध्यान से देखो, जब भी ऐसा हो तो डिफरेंस जो होता है दो नंबर का थर्ड साइड से हमेशा बड़ा होता है और दोनों के सम से हमेशा छोटा होता है। ठीक है, ये वाला लाई करता है। तो ध्यान से देखो, 30, 42 और x दिया गया है, तो डिफरेंस इन दोनों का डिफरेंस कितना होगा, 12। वो हमेशा थर्ड नंबर से बड़ा होगा और इन दोनों के सम से हमेशा छोटा होगा, यानी 30 प्लस बयालीस यानी 72। तो ये जिसमें लाई करेगा वो थर्ड नंबर लाई कहाँ पे करेगा, सॉरी थर्ड साइड कहाँ पे लाई करेगा, तो option number C is the right. चलिए move to the next question. Next question पे आते हैं, ध्यान से देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मिनट रुक जाइएगा थोड़ा सा। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 ट्राई कीजिए तब तक। देखिए क्वेश्चन नंबर 2 क्या दिया गया है, ध्यान से देखिएगा, आसानी से क्वेश्चन हो जाएगा। The largest 5 digit number exactly divisible by 88। देखो पांच बड़ा लार्जेस्ट 5 डिजिट नम, का नंबर चाहिए जो क्या हो 88 से डिवाइड हो। ऐसे क्वेश्चन को हम गो थ्रू ऑप्शन करेंगे क्योंकि चार के चारों ऑप्शन दिए गए हैं। 88 से डिवाइड होने के लिए क्या चाहिए, 8 से और 11 से डिजिबल होना चाहिए। 8 की डिजिबिलिटी रूल लास्ट का 3 डिजिट, लास्ट का 3 डिजिट जो होना चाहिए वो 8 से डिवाइड होना चाहिए। और 11 की डिजिबिलिटी रूल क्या है, sum of odd places plus sum of even places का डिफरेंस या तो 0 होना चाहिए या तो 11 का मल्टीपल होना चाहिए। ध्यान से देखो ये है, क्या 8 से डिवाइड होगा, 8 वन जा 19, 8 टू जा, नहीं कभी नहीं डिवाइड होगा, 8 से ही नहीं डिवाइड होगा तो 88 से नहीं होगा। देखो ये 8 से डिवाइड होगा, 8 वन जा 8, 18 बचा 8 दूनी 16, हाँ ये 8 से डिवाइड हो रहा है, क्या ये 11 से डिवाइड हो रहा है, तो देखो ऑड प्लेस के ऐड करो, 9 4 13, 13 और 9 22, 8 9 17, दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आ रहा है 5। या तो डिफरेंस आना चाहिए 0 या 11 का मल्टीपल तो 11 से हो जाता है, ये 11 से नहीं हो रहा, 11 से डिवाइड नहीं हो रहा है, काम खत्म कर लो। देखो ये क्या 8 से डिवाइड होगा, 8 वन जा 17, 8 दूनी 16, नहीं ये नहीं हो सकता। तो यही ऑप्शन है जो 8 से भी डिवाइड होगा और 11 से भी होगा। चेक कर लो, 8 से डिवाइड होगा, 8 वन जा 8 दूनी 16, 8 से डिवाइड हो रहा है, लास्ट का 3 डिजिट 8 से डिवाइड हो रहा है। 11 से 9 8 17, 17 9 26, और नौ छः पंद्रह, छब्बीस माइनस पंद्रह ग्यारह आ रहा है, या तो ग्यारह होना चाहिए या तो जीरो का मल्टीपल, तो ग्यारह, आठ और ग्यारह से हो रहा है तो एटी एट से होगा। Option number D is the right answer. चलिए move to the next. Next में क्या कहा गया कि 2500 लैपटॉप क्या किए गए, सोल्ड किए गए एक मंथ में। कहा गया डिफरेंस बताना है कंपनी ए और सी में लैपटॉप कितने बेचेगा, उनके बीच का डिफरेंस बताना है। ध्यान से देखो, 2500 है, उसका डिफरेंस ए और सी, ए किसका किसका, ए एंड सी का, तो 40 परसेंट और 8 परसेंट का डिफरेंस कितना हुआ, 32 परसेंट, यानी इसका 32 परसेंट बताना है। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर लो, मल्टीप्लाई करोगे 750 प्लस 50 यानी 800। कौन सा आंसर, ऑप्शन नंबर बी। चलिए move to the next. Next में देखो ध्यान से, फॉर्मूला याद रख लेना, ए पे power five plus plus one by A पे पावर फाइव का फॉर्मूला होगा A cube plus one by A cube, formula होगा A square plus one by A square minus A plus one by A. बस इसी को सोल्व करना है, हमारा काम हो जाएगा। ध्यान से देखो, A plus one by A क्या है, सेवन है, यहाँ पे सेवन रहने दो, माइनस। अब देखो ध्यान से, हमें A square plus A square plus one by A square चाहिए, उसके लिए क्या करोगे, सात का स्क्वायर, के स्क्वायर माइनस टू, सात का स्क्वायर उनचास माइनस टू यानी कितना हो गया पैंतालीस, ये हो गया हमारे पास पैंतालीस, ठीक है। आगे करो, A cube plus B, A cube plus one by A cube चाहिए, तो वो क्या होता है formula, K cube minus three K, K कितना है सात, सात का cube minus three into seven यानी तीन सौ तिरालीस माइनस इक्कीस यानी तीन सौ बाईस हो गया। ये कितना हो गया थ्री टू टू, मल्टीप्लाई करके वो करना है। अब माइंड में आ रहा होगा सर मल्टीप्लाई कैसे करें, पहले देखो चालीस का मल्टीप्लाई कर लो, इसमें चार का मल्टीप्लाई करो, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, कितना हो गया चालीस का कर लिया, पांच का कर लो, जीरो पांच दूनी दस, रुक जाइएगा, पांच से मल्टीप्लाई करो, पांच दूनी दस, पांच दूनी दस एक ग्यारह, पांच तीन पंद्रह एक सोलह, कितना हो गया नाइन जीरो फोर, तेरह चार सौ नब्बे आ गया, या कुछ मिस्टेक कर दी हम लोगों ने, तीन सौ बाईस हो गया। A square plus one by A square, सात का स्क्वायर उनचास माइनस टू पैंतालीस है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर इसमें मैं सात माइनस करूंगा, नहीं कुछ तो दस तीन, रुक जाओ रुक जाओ, कुछ कहाँ मिस्टेक हो रही है एक बार देखने दो मुझे।
कि अगर मैं सात का स्क्वायर उनचास करता हूँ, उनचास माइनस टू हो गया पैंतालीस, सॉरी यहाँ पे क्या होगा, सैंतालीस होगा, यहीं पे मिस्टेक था ना, वही मैं भी बोल रहा हूँ कहाँ पे मिस्टेक है, यहाँ पे है सैंतालीस होगा, ठीक है, यहाँ पे सैंतालीस होगा, सिली मिस्टेक हो गया था, ध्यान से देखो इसको हटाते हैं, ठीक है। हमारे पास ये आया है तीन सौ बाईस, ये आ चुका है हमारे पास सैंतालीस और माइनस ये क्या है सात। देखो यूनिट डिजिट सभी तीन का साथ है, ये तो हो नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ध्यान से देखो सात दूनी चौदह, चौदह में आई सात यानी सात आएगा, यूनिट डिजिट सात दोनों सभी में है। तो अब मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना है तो पहले चार, पहले क्या करो, इसमें चालीस का मल्टीप्लाई कर लो, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, इतना। अब सात का मल्टीप्लाई कर लो, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, सतली के इक्कीस और एक बाईस, ऐड करोगे तो फोर थ्री वन पंद्रह हजार, पंद्रह हजार एक सौ चौंतीस आ गया, माइनस सात कर लोगे तो पंद्रह हजार एक सौ सत्ताईस आ गया। पंद्रह हजार एक सौ सत्ताईस कौन सा आंसर है देखो, तो आसानी से कर लोगे, क्वेश्चन आसान है। चलिए move to the next. Next में देखो ध्यान से एक चीज याद रखना, sec 180 minus theta is equal to होता है माइनस सेक थीटा। क्यों? क्योंकि सेकेंड क्वाड्रेंट में जाता है। देखो ये होता है थीटा, ये होता है 90 माइनस थीटा, ये होता है, रुक जाओ, देखो ध्यान से, ये है first quadrant, second quadrant, trigo में पढ़े होगे, third quadrant and fourth quadrant. 180 minus theta, 180 से कम, यहां तक 180 होता है, 180 माइनस थीटा सेकेंड क्वाड्रेंट में, सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है और कोसेक पॉजिटिव होता है, बाकी अदर निगेटिव, तो सेक 180 माइनस थीटा ये हो जाएगा। और उसी तरह से अगर मैं बात करूं कोसेक 180 माइनस थीटा, तो कोसेक क्या होता है, पॉजिटिव होता है, यानी प्लस कोसेक थीटा हो जाएगा। ध्यान से देखो इस क्वेश्चन में cos 47 को ऐसे ही रहने दो, cos 47 degree into, क्या मैं इसको लिख सकता हूं सेक 180 माइनस 47, तो sec 180 minus 47 sec theta, sec theta यानी कि माइनस का सेक 47। आगे बढ़ो, प्लस है तो प्लस रहने दो, साइन 44 को ऐसे ही रहने दो, ठीक है। क्या इसको मैं लिख सकता हूं cos 180 minus forty, 180 minus forty four, one thirty six होगा, तो कोसेक, और कोसेक पॉजिटिव निकलेगा, पॉजिटिव निकलेगा तो क्या होगा कोसेक 44। अब जानते हो क्या, सेक और कॉस एक दूसरे के अपोजिट होते हैं तो ये कैंसिल हो जाएगा, वन आ जाएगा यानी माइनस वन। साइन और कोसेक अपोजिट होते हैं तो कैंसिल होके वन आ जाएगा, माइनस वन प्लस वन यानी क्या हो जाएगा, zero is the right answer. कौन सा है ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी। चलिए move to the next question. Next question में क्या दिया गया है, A B C run simultaneously starting from a point A around a circular track of length इतना।
तीन पर्सन है, सर्कुलर ट्रैक है, एक सर्कुलर ट्रैक है, तीन पर्सन है, तीनों दौड़ रहे हैं, ए बी सी। ए की स्पीड इतनी, बी की स्पीड इतनी, सी की स्पीड इतनी। ए और बी जो है रन कर रहे हैं सेम डायरेक्शन में, सी जो है अपोजिट डायरेक्शन में। मान लो ये ए इधर जा रहा है, बी भी इधर जा रहा है, लेकिन सी जो क्या है अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। आगे बढ़ते हैं। After how much time they will meet the first time. First time में time of meeting first time क्या होगा, तो वो होता है LCM of T one, T two, T three का एलसीएम, तीनों का टाइम। दो का केस होता था सेम डायरेक्शन में तो क्या होता था, रिलेटिव स्पीड डिफरेंस ले लेते थे, अपोजिट में ऐड कर देते थे। लेकिन तीन का केस है तो हमेशा ये अप्लाई करोगे, एलसीएम ले लो तीनों के टाइम का, तो वो जो आएगा टाइम ऑफ फर्स्ट मीटिंग आ जाएगा कि वो कब मिलेंगे। ध्यान से देखो, आसानी से कर लो। टी वन निकालोगे, टी वन क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, टाइम क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, स्पीड कितनी है टू, यानी कितना हो गया छः सौ। टी टू कितना हो गया बारह सौ, डिस्टेंस तो सर्कुलर ट्रैक कितना है बारह सौ मीटर का ही है, अपॉन उसकी स्पीड कितनी है फोर, यानी कितना हो गया तीन सौ। टी थ्री बारह सौ अपॉन उसकी स्पीड कितनी है सिक्स, यानी दो सौ। यानी हमारा एलसीएम कितना हो गया सिक्स हंड्रेड, थ्री हंड्रेड और टू हंड्रेड का एलसीएम कितना होगा, बड़ा नंबर यही है जो सभी को डिवाइड कर सिक्स हंड्रेड। ये क्या है सेकंड है, क्योंकि सारे चीजें किस में आएंगे सेकंड में, लेकिन हमें आंसर मिनट में चाहिए, साठ से डिवाइड कर लो यानी दस मिनट आ जाएगा। दस मिनट के बाद वो एक दूसरे से फर्स्ट टाइम पे मिलेंगे। अच्छा क्वेश्चन था, आसानी से कर लोगे, ठीक है। चलिए next, a sum of money invested at a certain rate of simple interest per annum amount to इतना सेवन ईयर एंड इतना इलेवन ईयर। सात साल में देखो ध्यान से, सात साल में कितना हो रहा है चौदह पाँच सौ बाईस, और ग्यारह साल में कितना हो रहा है आठ अठारह हजार नौ सौ छः। ध्यान से देखोगे तो चार साल में इंटरेस्ट कितना बना, यहां से यहां तक का पीरियड कितना है चार साल, चार साल में इंटरेस्ट कितना बना ध्यान से देखो, तो छः में से दो गया चार, यहाँ पे आठ हो गया, आठ में से पाँच गया तीन, और ये बचा अठारह यानी चार। ये कितने चार साल का इंटरेस्ट, ये इंटरेस्ट कितने साल का है चार साल का है, तो एक साल का डिवाइडेड बाई चार, हम सात साल का निकाल दें, क्यों? क्योंकि अगर सात साल का हमें इंटरेस्ट पता हो, सात साल का अमाउंट पता हो तो प्रिंसिपल निकल जाएगा, तो सात से मल्टीप्लाई कर दिए, चार से कैंसिल करोगे वन जीरो नाइन सिक्स, यानी one zero nine six into seven, यानी ये क्या आएगा सेवन ईयर का इंटरेस्ट, सेवन ईयर का इंटरेस्ट। चलो सात छः के बयालीस, चार नौ सात तिरसठ, तिरसठ और चार सड़सठ, यानी इतना आ गया।
ये क्या आया, सात साल का इंटरेस्ट। अब देखो ध्यान से, आप जानते हो अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो प्रिंसिपल क्या होगा, अमाउंट माइनस इंटरेस्ट। सात साल का अमाउंट है कितना, इतना चौदह पाँच सौ बाईस, उसमें से interest seven six two two minus कर दूं, सेवन सिक्स सेवन टू माइनस कर दूं तो प्रिंसिपल मिल जाएगा। इसमें से इसको माइनस करने पे देखो ध्यान से जीरो, ये कितना बचा सात पाँच बारह, ये बचा हमारे पास चौदह आठ, और ये बचा हमारे पास तेरह, सात छः तेरह, यानी सिक्स एट फाइव जीरो क्या हो जाएगा प्रिंसिपल। यही तो कहा गया था find the sum of amount. तो क्वेश्चन सिंपल था, कैलकुलेशन बस करनी थी, आसानी से बन जाएगा। चलिए move to the next. Side of equilateral triangle is increased by 34%, then what percent will be area increase by. ध्यान से देखो 34% मतलब होता कितना है, 34 बाई हंड्रेड, यानी दो से कैंसिल करोगे तो 17 बाई पचास, इंक्रीज मतलब प्लस। इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया होता है root three by four into side का स्क्वायर, साइड को मतलब ए मानो तो ए स्क्वायर, यानी दो बार करना पड़ेगा। यानी साइड कितना, पहले 50 था, 17 बढ़ गया, यानी 67, ए स्क्वायर है, ये तो कांस्टेंट टर्म है, इसका तो रोल नहीं है। ए स्क्वायर दूसरी बार भी 50 से कितना हो गया 67, यानी मल्टीप्लाई करोगे एरिया क्या होता है इसका प्रोडक्ट, यानी 2500, इसका मल्टीप्लाई करोगे, देखो ध्यान से दो डिजिट का मल्टीप्लीकेशन मैंने हर बार बोल रहा हूं इस वीडियो के, कल मैं पोल क्रिएट करूंगा, संडे है ना कल, कल मैं पोल क्रिएट करूंगा, उसमें क्या करोगे आप, अगर बताओगे कि आपको टू डिजिट का स्क्वायर और थ्री डिजिट का स्क्वायर फास्ट निकालना है, कैसे निकालना है, तो उस पर एक मैं डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। देखो ध्यान से, सात का स्क्वायर उनचास, सात छः के बयालीस दूनी चौरासी, चौरासी और चार अट्ठासी, कैरी हो गया आठ, छत्तीस और आठ चौवालीस, मैंने डायरेक्टली निकाल दिया सिक्सटी सेवन का स्क्वायर। ये इससे कितना ज़्यादा है, ध्यान से देखो, एरिया कितना इंक्रीज होगा 89, और ये बचा वन, इक्कीस सौ समथिंग, ठीक है। आउट ऑफ कितना 2500 में से परसेंटेज में करना है, 100 से मल्टीप्लाई कर लो, यही होगा। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर लो। अब कितनी बार में जाएगा ध्यान से देखो, पच्चीस सात एक सौ पचहत्तर, पच्चीस वाठा दो सौ, पच्चीस नावा दो, हम्म, क्या कुछ मिस्टेक हो गया क्या, रुक जाओ रुक जाओ, यहाँ पे मिस्टेक है माइनस करने में। देखो ध्यान से, 89 तो होगा ही होगा, यहाँ पे 9 होगा, उन्नीस सौ नवासी अपॉन पच्चीस सौ परसेंटेज में करना है, 100 से मल्टीप्लाई, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, पच्चीस से पच्चीस नवा दो सौ पच्चीस नहीं, पच्चीस वाठे भी नहीं, पच्चीस सात एक सौ पचहत्तर, पच्चीस सात एक सौ पचहत्तर अगर मैं करता हूँ यहाँ पे तो कितना हो जाएगा, थ्री टू पच्चीस, three two two thirty nine, पच्चीस नावा, यानी सेवेंटी नाइन पॉइंट समथिंग आएगा। ए सेवेंटी पॉइंट समथिंग है, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं, सेवेंटी नाइन पॉइंट समथिंग एक ही ऑप्शन है, हमें पूरा कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। चलिए अब आते हैं, ये अच्छा क्वेश्चन है, देखो ध्यान से, ये क्वेश्चन अच्छा है। क्या दिया गया है, थ्री प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस थ्री का cube plus dot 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 three पे पावर एट। ये किसकी सीरीज है? अगर आपने A P G P H P पढ़ा होगा तो ये जीपी की सीरीज है, क्योंकि हर एक में तीन का मल्टीप्लाई करने पे अपने प्रीवियस से बनते जा रहा है। इसमें तीन का मल्टीप्लाई करोगे ये बन गया। तो जीपी सीरीज का सम जो का फॉर्मूला होता है वो होता है ए डिवाइडेड बाई, अगर आर वन से बड़ा है तो आर माइनस वन, आर पे पावर एन माइनस वन। ध्यान से देखो, आ जाओ निकालते हैं, ध्यान से देखो। ए क्या होता है, फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म कौन सा है, थ्री। आर क्या होता है, कॉमन रेशियो, इसमें से इसको डिवाइड करोगे या कि क्या मल्टीप्लाई हर में हो रहा है, थ्री। एन क्या है, नंबर ऑफ टर्म कितना है, एक दो तीन, कहां तक गया है, एट तक, यानी एट रख लो। ए की वैल्यू रखोगे थ्री, आर की वैल्यू थ्री माइनस वन यानी टू, आर की वैल्यू कितनी है थ्री, थ्री पे पावर एट माइनस वन। अब कॉमन से आपके माइंड में आ रहा है सर थ्री पे पावर एट कैसे निकालेंगे, तो ध्यान से देखो, थ्री पे पावर फोर कितना होता है एट्टी वन, तो थ्री पे पावर एट कितना होगा एट्टी वन का स्क्वायर, एट्टी वन का स्क्वायर। फिर देखो दो डिजिट का नंबर का निकालना मेरे को पता है कितना होगा, वन का स्क्वायर वन, आठ दूनी सोलह सिक्स और आठ अठाई चौंसठ एक पैंसठ, यानी मैंने डायरेक्टली कर दिया। ये चीज मैं आपको सिखा दूंगा अगर आप चाहते हो दो डिजिट और थ्री डिजिट का, तो मैंने आपको प्रोसेस बताया हूँ। चलिए तो थ्री बाई टू ऑफ कितना सिक्स फाइव, इसमें वन माइनस करोगे तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, सिक्स फाइव सिक्स जीरो, दो से कैंसिल कर लो, दो तिया छः, दो दूनी चार, दो आठ सोलह, इतना जीरो, आठ लिखे चौबीस, बत्तीस तिया छियानवे, छियानवे और दो अंठानवे, तो नाइन एट फोर जीरो आंसर आ जाएगा। कौन सा देखो, या इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है कभी भी। चलिए मूव टू द नेक्स्ट. एट के बाद नाइन हो गया, नाइन के बाद टेन, टेन में क्या कहा गया, A B C can do a piece of work in thirty forty and fifty days beginning with A. If A B C can do alternative okay the work then how many days will complete the finish. क्या कहा गया कि ए जो है तीस दिन में, बी जो है चालीस दिन में और सी जो है पचास दिन में काम करते हैं। टोटल सॉरी टोटल वर्क कितना होगा, टोटल वर्क देखो ध्यान से, दस तो होगा ही, पाँच के बीस तिया साठ, यानी छः सौ हो गया। ये कितना हो गया बीस, इफिशियंसी इसकी कितनी हो गई पंद्रह, इसकी इफिशियंसी कितनी हो गई बारह। आगे बढ़ते हैं, तीनों को अगर मैं ऐड कर दूं, बीस दस तीस दस चालीस और सात, सेवन, फोर्टी सेवन आ गया। तो देखो ध्यान से, अल्टरनेट स्टार्ट कौन कर रहा है, ए, यानी पहले दिन ए काम करेगा, फिर बी, फिर सी, फिर ए बी सी, ऐसे चलेगा, तीन की साइकिल चलेगा। यानी ये कितना है 20, इसकी इफिशियंसी कितनी है 15 और इसकी इफिशियंसी 12। टोटल मिला के फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड तीन दिन में कितने, अगर तीनों को ऐड करूंगा सैंतालीस, सैंतालीस काम कितने दिनों में होगा, थ्री डेज में। हमें काम टोटल वर्क है कितना 600, तो सैंतालीस में क्या मल्टीप्लाई करूं, ध्यान से देखो कि 600 आ जाए। अगर मैं 10 का मल्टीप्लाई करूं तो 470, 12 का मल्टीप्लाई करूं तो भी चल जाएगा, 13 का मल्टीप्लाई तेरह सात इक्यानवे, तेरह ज़्यादा हो जाएगा तो 12 से मल्टीप्लाई कर लो, यहाँ भी 12 से मल्टीप्लाई कर लो, यानी 36 दिन में कितना काम कंप्लीट हो जाएगा, सात दूनी चौदह, सॉरी बारह सात चौरासी, आठ बारह चौ अड़तालीस, अड़तालीस और आठ पाँच सौ चौंसठ काम कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट जो काम होगा फिर स्टार्ट करेगा बी से, यानी 20 काम हो गया, यानी पाँच सौ चौरासी, एक दिन और एक्स्ट्रा लगा। फिर नेक्स्ट कौन करेगा, 15 दिन ये करेगा बी, 15 ऐड करोगे तो 599 होगा, एक दिन और लगा, यानी अब जो एक काम बचा, एक काम यानी 600 हमें पहुंचाना है तो 600 हो गया। एक काम कौन करेगा, अब सी करेगा, सी एक की इफिशियंसी 12, उसको एक काम कराना है तो उस टाइम कितना लगेगा वन बाई ट्वेल्व, यानी टोटल टाइम कितना लग गया यहाँ पे देखो sixty six plus two sixty eight, sixty sorry thirty eight ना, thirty six plus two thirty eight सही, वन अपॉन ट्वेल्व डेज लगा। कौन सा आंसर है, ऑप्शन नंबर ए। तो सिंपल क्वेश्चन था, अल्टरनेट बेसिस का क्वेश्चन था। चलिए move to the next. Next में देखो क्या दिया गया है, thief is thief is spotted by a constable of from 200 meter. When the constable start the chase, the thief also start running. If the speed of constable is 8 and thief is 6 kilometer per hour, then how far the thief is able to run before he overtake? ये क्या, ये तो क्वेश्चन बहुत आसान लग रहा है मेरे को। ध्यान से देखो, यहां से यहां तक 200 मीटर है, एक चल रहा है 6 की स्पीड से, चोर भाग रहा है, उसको कांस्टेबल पकड़ रहा है 8 की स्पीड से। तो पहले हम टाइम निकाल दें कि कौन से टाइम पे यहाँ से कौन से टाइम पे, मान लो यहाँ इस पॉइंट पे पकड़ा रहे हैं तो कौन से टाइम पे पकड़ा जाएगा। तो टाइम देखो ध्यान से, टाइम क्या होता है, distance upon speed, same direction में दोनों क्या हो जाएंगे, minus eight minus six metre kilometre per hour है, मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो टाइम कितना हो जाएगा, ध्यान से देखो 200 इंटू ऊपर जाएगा 18 ओवर टू इंटू फाइव, यानी 10 से 10 खत्म, यानी 360 सेकेंड आ गया। ध्यान से देखो 360 सेकेंड। अब क्वेश्चन में ध्यान से देखोगे तो आसानी से क्वेश्चन हमें क्या चाहिए, How far will be the thief able to run before the overtake. Overtake करने, मान लो इस पॉइंट पे ओवरटेक हो गए तो उससे पहले चोर जो है कितना भाग गया होगा, यानी यहाँ से ये वाला डिस्टेंस बताना है, ये वाला डिस्टेंस। तो चोर की स्पीड कितनी है, इतनी। डिस्टेंस चाहिए, डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम। स्पीड है सिक्स, स्पीड को किलोमीटर पर आवर है, मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई, और टाइम कितना लग रहा है तीन सौ साठ सेकेंड। लो जी, अट्ठारह दूनी छत्तीस यानी तीस, तीस दूनी साठ, यानी डिस्टेंस कितना होगा छः सौ मीटर यहाँ से यहाँ तक पहुंच गया होगा, उसके बाद ओवरटेक पकड़ा गया, ठीक है, तो 600 आ गया। चलिए मूव टू द नेक्स्ट. एक बैग है जिसमें रेड, ग्रीन और ब्लू पेन्स हैं, जिनका रेशियो दिया गया है क्वेश्चन में सेवन फोर नाइन, ठीक है, ये क्वेश्चन में दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, कहा गया टोटल पेन्स कितने हैं तीन सौ बीस, तो हमें रेड रेड वाला बताना है। सात चार ग्यारह नौ बीस, बीस की वैल्यू तीन सौ बीस दी गई है, रेड वाला कितना है सेवन, तो सेवन से मल्टीप्लाई, यानी सोलह सोलह सात कितना होता है एक सौ बारह। कौन सा आंसर, ऑप्शन नंबर ए। चलिए मूव टू द नेक्स्ट. Ravi जो है काम को कर सकता है चालीस दिन में, सुधा जो है साठ दिन में। वर्क अल्टरनेट करते हैं, स्टार्ट करती है सुधा से, then how many days complete. ध्यान से देखो, एक रवि है और एक है सुधा। रवि जो है चालीस दिन में, सुधा है जो है साठ दिन में, यही क्वेश्चन है। तो टोटल वर्क कितना हो गया, टोटल वर्क हो गया एक सौ बीस, ये हो गया तीन और ये हो गया इफिशियंसी दो, तीन और दो कितना हो गया पाँच। पहले स्टार्ट करेगा सुधा से, सुधा के बाद फिर रवि, फिर सुधा, फिर रवि, इस तरह से। सुधा कितना है टू, रवि कितना है थ्री, टोटल पांच काम हो गए। डे कितना लगा, एक और एक दो, टू डेज। उसको काम कितना कराना है एक सौ बीस, चौबीस पाँच एक सौ बीस होता है, यानी ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ बीस, यहाँ भी ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई कर लो, यानी एक सौ बीस काम कितना हो जाएगा अड़तालीस दिन में हो जाएगा। चलिए मूव टू द नेक्स्ट. अब ये क्या क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपको मेंसुरेशन का क्वेश्चन दिया गया। क्वेश्चन दिया गया कि आर्क लेंथ है जो है वो कितना है, इतना आर्क लेंथ इतना है, एंगल बना हुआ है अठारह डिग्री का, then what is the area. देखो ध्यान से, एक सर्किल है, सर्किल का हमें एरिया बताना है, इसमें आर्क मान लो ये सेंटर है, सेंटर से ये वाला अठारह डिग्री बना हुआ है, ये लेंथ कितना है twenty three point one, arc length होता कितना है टू पाई आर, अब रुको, आर्क लेंथ होता है two pi r into theta by तीन सौ साठ डिग्री, और आर्क लेंथ है कितना ट्वेंटी थ्री पॉइंट वन। आगे बढ़ते हैं, अब क्वेश्चन को डील करेंगे हम। ध्यान से देखो, पाई की वैल्यू बाईस बाई सेवन होती है, ये दो बार रिपीट हुआ है, इसको हटा दो। ध्यान से देखो, टू इंटू पाई की वैल्यू बाईस by seven into radius r theta अठारह degree upon तीन सौ साठ is equal to twenty three point one.
अब क्या करूं, ध्यान से देखो क्या किया जाए। डेसिमल हटाते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा दस, ठीक है, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, अट्ठारह से टू टाइम्स में, टू से टू कैंसिल, अब दो से ग्यारह, दो से सॉरी ग्यारह से कर लो, ग्यारह से दो होगा, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह क्या ग्यारह, यानी कितना आ गया रेडियस इक्कीस इंटू सेवन बाई टू, यानी इक्कीस इंटू सेवन बाई टू यानी one forty seven by two. चलो ऐसे ही रहने दो, ये रहने दो ना, चाहे ये रहने दो, बात तो वही है। एरिया हमें क्या निकालना है, देखो ध्यान से, सर्किल का एरिया निकालना है। एरिया ऑफ सर्किल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, पाई की वैल्यू बाईस बाई सेवन, आर रेडियस इसका स्क्वायर यानी इक्कीस इंटू सेवन इंटू इक्कीस इंटू सेवन, दो दो बार लिख दिया, बाई आर आर स्क्वायर, टू का स्क्वायर चार, पाई आर स्क्वायर. अब देखो ध्यान से, एक सेवन से एक सेवन कैंसिल हो गया, और क्या किया जाए, यहाँ से टू टाइम्स में, यहाँ से ग्यारह, इक्कीस का स्क्वायर कितना होता है चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस में सात का मल्टीप्लाई कर लो तो सात में मल्टीप्लाई सेवन, सात चौ अट्ठाईस, कैरी दो, सात चौ अट्ठाईस दो तीस। अब इसमें इलेवन का मल्टीप्लाई करोगे तो आसान है, सेवन आठ सात पंद्रह, आठ और एक नौ और तीन और थ्री डिवाइडेड बाई टू, टू से डिवाइड करना आसान है, टू वन जा टू सिक्स जा टू नाइन जा टू सेवन जा टू एट जा point five, one six nine seven eight point five zero, option number A. थोड़ा सा कैलकुलेशन थी, बाका, बाकी तो कुछ था नहीं इसमें जो आपको डिफिकल्टी फेस करनी पड़े। चलिए move to the next. Next में क्या दिया गया है, स्टडी दिया गया है कि पांच स्टेट है, कौन कौन सा, दिल्ली, गोवा, कर्नाटक और महाराष्ट्र, चार स्टेट है, जिसमें क्या है, एपियर्ड को ए डबल पी से डिनोट किया गया है, क्वालिफाइंग को क्यू से, सेलेक्टेड को एस ई सी से। आगे कहा गया, अब क्वेश्चन पे आते हैं, the number of candidate selected from Maharashtra during period under review is approximately the number of the number selected from Delhi during the period. ध्यान से देखो, महाराष्ट्र में सेलेक्टेड की बात की गई है, महाराष्ट्र ये रहा, इसमें सेलेक्टेड वाले कौन से पर्सन है, ये वाले। दिल्ली की बात की गई है, दिल्ली में सेलेक्टेड वाले कौन से हैं, ये वाले, क्योंकि दिल्ली की बात की गई है। इज वाट परसेंट, यानी देखो देखो ध्यान से, महाराष्ट्र अपॉन दिल्ली इंटू हंड्रेड, हमारा क्वेश्चन ये है। महाराष्ट्र के सम को ऐड करो कितना हो जाएगा, देखो ध्यान से, पाँच चार नौ, नौ पाँच चौदह, कैरी हो गया वन, आठ एक नौ, नौ सात सोलह, सोलह आठ चौबीस, चौबीस छः तीस और तीस और छः छत्तीस, तीन सौ चौंसठ हो गया। यहाँ पे ऐड करता हूँ, देखो ध्यान से, आठ चार आठ चार बारह दो चौदह, कैरी हो गया एक, नौ एक दस चार चौदह, चौदह और नौ, नौ एक दस चार चौदह, चौदह और नौ तेईस, तेईस सात तीस, तीस और आठ अड़तीस, यानी हमें बताना है तीन सौ चौंसठ out of three eighty four into hundred, यानी ये निकालना है। अब देखो मैं ऑप्शन का इस्तेमाल करूंगा, ऑप्शन के इस्तेमाल करने से बहुत काम आसान हो जाएगा। देखो ध्यान से, ऑप्शन देखो सभी क्या हैं, 90 से ऊपर हैं, सभी 90 से ऊपर हैं, हैं कि नहीं है, हैं। तो इस नंबर देखो ध्यान से, यही निकालना है ना कि ये जो है इसका के कितना परसेंट है। तो मैं देखो ध्यान से 384 यही मेन है, पकड़ते हैं, इसका 90 परसेंट निकालते हैं। तो 9 से मल्टीप्लाई करोगे इसमें तो 9 चौके छत्तीस, नौ आठ बहत्तर, बहत्तर और तीन पचहत्तर, कैरी हो गया सात, नतली सत्ताईस, सत्ताईस और सात चौंतीस, और क्योंकि ये नौ दस परसेंट, दस परसेंट कितना होता है, इतना पॉइंट लगता, तो नब्बे परसेंट इतना, ये क्या आया हमारा 90 परसेंट। ध्यान से देखो ये हो गया 90 परसेंट, ठीक है 90 परसेंट। अब देखो ध्यान से 90 परसेंट से एबव है, अगर मैं पंचानवे निकालता हूं तो ये 96 और 94 में डिफ्रेंसिएशन निकल जाएगा। पाँच परसेंट और निकालो, खुद सोचो पाँच परसेंट और निकालने के लिए ध्यान से देखो दस परसेंट कितना होगा, इस नंबर का दस परसेंट thirty eight point four, पाँच परसेंट डिवाइड कर लो, उन्नीस दूनी अड़तीस, नाइनटीन पॉइंट टू पाँच परसेंट। क्या मैं पंचानवे परसेंट, क्या ये पंचानवे परसेंट के आसपास है? देखो ध्यान से छः दो आठ नौ पाँच चौदह, तीन सौ चौवन पॉइंट एट, सॉरी तीन सौ चौंसठ पॉइंट एट। देखो ध्यान से पंचानवे परसेंट के क्लोज है कि नहीं है, लेकिन तीन सौ चौंसठ पॉइंट एट से हल्का सा माइनर कम है, यानी पंचानवे परसेंट से हल्का सा माइनर कम होगा, छियानवे नहीं हो सकता, पंचानवे से हल्का सा कम एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन डी तक पहुंच जाओगे, अदरवाइज इसको कैलकुलेट करते रह जाओगे। यहाँ पे हम यूज क्या किए हैं, अप्रोक्सीमेट वैल्यू, किस तरह से हमें पहुंचना है आंसर तक। चलिए मूव टू द नेक्स्ट. सोलह, पाई के जगह पे 180 रखोगे, पाई के जगह पे 180 डिग्री रखोगे तो ये क्या हो जाएगा 30, टेन थर्टी कितना होता है one by root three plus sec thirty कितना होता है टू बाई रूट थ्री, यानी कितना हो गया three by root three. Three को लिख सकता हूँ root three into root three, root three से रूट थ्री कैंसिल, यानी आंसर आ जाएगा। चलिए next, what is the whole surface area of a cone of base इतना एंड हाइट इतना। ध्यान से देखो ये कोन है, एक डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है एग्जाम में, इसकी रेडियस दे गई दी गई है ना सिक्स और ये एट है, तो खुद सोचो ये वाला लेंथ जो एल होता है स्लांट हाइट वो कितना हो जाएगा दस, क्योंकि सिक्स एट और टेन क्या होता है ट्रिपलेट होता है। चलिए तो निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एरिया जो होता है total surface area, total surface area cone का वो जो होता है वो होता है पाई।
Curve surface, curve surface area plus circle का एरिया पाई आर स्क्वायर। तो कर्व सरफेस एरिया क्या होता है, pi R L plus pi R square होता है। पाई आर कॉमन कर लूं तो एल प्लस आर लिख दोगे। ये डायरेक्ट लोगों को रटा होता है, मैं रटता नहीं हूं क्योंकि जनरली हमें निकाल लेते हैं, ठीक है। चलो पाई की वैल्यू रख दो, पाई की वैल्यू बाईस बाई सेवन, रेडियस कितना है छः, एल प्लस आर छः, सॉरी ये वाला छः और ये दस, छः और दस सोलह। अब क्या करें, कैंसिल तो होगा नहीं है किसी से, तो चलो मल्टीप्लाई ही करना। लास्ट ऑप्शन क्या है, मल्टीप्लाई करना, मल्टीप्लाई कर दो। देखो ध्यान से, सोलह छः के छियानवे, छियानवे इंटू टू इंटू ग्यारह, क्यों, क्योंकि बाईस को मैं लिख सकता हूँ टू इंटू ग्यारह, बाईस सेवन, छियानवे का डबल वन नाइन्टी टू इंटू ग्यारह, ग्यारह में मल्टीप्लाई कर रहा हूँ यहाँ पे डायरेक्टली, तो टू नौ दो ग्यारह, नौ एक दस एक ग्यारह, एक एक दो, सेवन से सेवन से डिवाइड करोगे तो सतली के इक्कीस नहीं जाएगा, जीरो, सात इकाई सात, तीन सौ एक पॉइंट समथिंग आएगा। एक ही ऑप्शन था तीन सौ एक point something, option number C. हमें कैलकुलेशन करने की जरूरत ही नहीं है, बस थोड़ा सा हमें अपने दिमाग को दौड़ाना है और वो चीज़ें आप यहीं पे सीख रहे हो, ठीक है। इसीलिए मैं बोलता हूँ कि ये मेरा चैनल का नाम है Real Exam Approach, कि किस तरह से हमें एग्जाम में क्वेश्चन को डील करना है। चलिए move to the next. Next में क्या दिया गया, fifteen man can complete a work in twenty five days. Fifteen man जो है ट्वेंटी फाइव डेज में कंप्लीट करेंगे। आगे बढ़ते हैं, and twenty five women can complete same work in fifteen days. Twenty five जो वोमेन हैं वो कितने दिन में कर रही हैं, फोर्टी डेज में। If all fifteen man and twenty five women work together then how many days will complete. यानी कि अगर इसी काम को पंद्रह मैन और ट्वेंटी फाइव वोमेन करें तो कितने दिन में काम कंप्लीट होगा, मान लेता हूँ एक्स डेज में कंप्लीट होगा। अब चलो क्वेश्चन को डील करते हैं, इन दोनों को सोल्व करते हैं एक साथ। पच्चीस से पच्चीस कैंसिल, पाँच तिया पंद्रह, पाँच वाठे चालीस, यानी M by W is equal to eight by three, यहाँ से ये मिल गया। अब इसमें रख लो, ध्यान से देखो, इसमें रख लो और इसमें रख लो। मैन के जगह पे एट, वोमेन के जगह पे थ्री। मैन के जगह पे एट रखोगे तो fifteen into eight into twenty five is equal to, यहाँ पे रखो फिफ्टीन इंटू एट करोगे पंद्रह वाठा एक सौ बीस प्लस पच्चीस तिया पचहत्तर इंटू एक्स। चलो ध्यान से देखो, fifteen into eight into twenty five is equal to one ninety five into x. अब क्या करूं, फाइव से कैंसिल कर लो, फाइव फाइव जा फाइव से पाँच तिया पंद्रह, पाँच नवा पैंतालीस, तीन पाँच पंद्रह, तेरह तिया उनतालीस। अब कितना हो गया, आठ पाँच चालीस, चालीस पाँच दो सौ, दो सौ upon thirteen is equal to x. कौन आ जाएगा, दो सौ अपॉन थर्टीन।
ऐसे कर, इसको डिवाइडिंग कर लो, थर्टीन वन जा थर्टीन, सेवेंटी बचा, सेवेंटी बचा, तेरह छः के अठहत्तर, सॉरी रुक जाओ, दो सौ अपॉन टू हंड्रेड अपॉन थर्टीन आ गया is equal to x. Thirteen one जा थर्टीन, कितना बचा, सेवेंटी बचा, तो तेरह पाँच पैंसठ, पंद्रह पाँच बाई तेरह, ऑप्शन ए, सिंपल। चलिए next, Suhani pay tax at a rate of thirty percent of entire income कितना, नब्बे हजार पे। रितिका पे जो टैक्स करती है चालीस परसेंट ऑफ इंटायर इनकम का, जो इंटायर इनकम है कितना, वाई, ओवरऑल कंबाइंड कितना है thirty seven percent, what is the value of x. जब भी दो चीज दी गई है और उसके बीच का टर्म दिया गया है, एलिगेशन लगाओ, थर्टी परसेंट, चालीस परसेंट और कंबाइंड थर्टी सेवन परसेंट। रेशियो देखो कितना होगा, चालीस में से तीन सैंतीस जाएगा थ्री, सैंतीस में से ये सेवन, थ्री और सेवन का रेशियो आ गया। अब इसका थ्री जो टैक्स बटेगा वो किस रेशियो में बटेगा, थ्री और, और उनका इनकम है कितना, तीन, पहले वाले का नाइन्टी, यानी इसका है कितना नाइन्टी के मतलब थाउजेंड, यानी ये कितना गुना है थर्टी के, यानी तो इसका भी थर्टी के कर लोगे, यही पूछा गया था, तो तीस सात दो सौ दस के मतलब वन थाउजेंड, यानी टू वन डबल जीरो जो भी है आंसर आ जाएगा। चलिए move to the next. Working five hour a day, A can complete a task in eight days. Working six hour a day, B can finish the same task in ten days. Working eight hour a day, jointly जो काम एक साथ करेंगे तो कितना दिन में। सिंपल एम डी एच लगाओ, एम डी एच कांस्टेंट, वही वाला रूल लगाना है। तो ध्यान से देखो, ए के बारे में, ए जो है कितना घंटा काम कर रहा है, पाँच घंटा, कितने दिन तक काम कर रहा है, आठ दिन तक। वही सेम काम कौन कर रहा है, बी जो है छः घंटे लगा रहा है और कितना दिन में, दस दिन में उसी काम को कर रहा है। दोनों कंबाइंड के बारे में कहा गया कि ए और बी कंबाइंड हो जाएंगे तो कितना घंटा काम करके, आठ घंटे काम करके कितना दिन लगाएंगे, मान लेता हूँ एक्स डे लगाएंगे। यही सोल्व करना है और हमारा आंसर तक पहुंचना है। इन दोनों को सोल्व करो, ध्यान से देखो, ए इंटू चालीस is equal to B into साठ, बीस दूनी चालीस, बीस तिया साठ, यानी ए बाई बी कितना हो गया, A by B three by two, यानी ए की इफिशियंसी थ्री और बी की इफिशियंसी टू। ए के जगह पे थ्री रखना है, बी के जगह पे टू, इसमें रख लो और इसमें रख लो। ध्यान से देखो तो A three into five into eight is equal to A plus B three plus two, यानी five into eight into x. Five चालीस चालीस कैंसिल हो गया, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, three is the right answer. तो कौन सा थ्री, ऑप्शन नंबर बी। चलिए move to the next. Next में देखो क्या दिया गया है, देखो ध्यान से, a माइनस बी का होल स्क्वायर आप जानते क्या हो, a square plus b square plus two a b, right. या ऐसे बोल सकते हो, sorry a square minus two a b plus b square, ठीक है। और इतना ये a प्लस बी का होल स्क्वायर आप जानते हो, a square plus two a b plus b square, ये तो कॉमन सा चीज है। इसको मैं लिख सकता हूं क्या इस वाले फॉर्मूले से, एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, रुक जाओ, एक्स स्क्वायर माइनस वन का क्या लिख सकता हूँ, होल स्क्वायर, नीचे को क्या लिख सकता हूँ, एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। यहां तक हो गया। अब चलो देखो ध्यान से, अब क्या कर सकता हूँ, इसको दो बार लिख सकता हूँ, ध्यान से देखो, एक्स स्क्वायर, ठीक है, यहां तक तो ठीक है। देखो इसको लिख सकता हूं वन का स्क्वायर का whole square divided by x minus one का होल स्क्वायर। अब आप जानते हो a square minus b square क्या होता है, a plus b into a minus b, यहां तक तो जानते हो। तो इसको ए प्लस बी करोगे तो एक्स प्लस वन आएगा, ए माइनस बी करोगे तो एक्स माइनस वन आएगा, और स्क्वायर होल में था तो यानी यहाँ पे स्क्वायर यहाँ पे स्क्वायर, एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर नीचे, ये इससे कैंसिल हो गया, बचा कितना है एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, और एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर क्या होगा, x square plus two x plus one, break करोगे तो कौन सा आ जाएगा, option number C is the right answer. Simple question था, आसानी से कर सकते हो। Move to the next. Next देखो क्वेश्चन क्या दिया गया है, ध्यान से समझना। देखो ध्यान से, x पे power eight minus one by x पे पावर एट है, इसको मैं लिख सकता हूँ x पे पावर इस वाले फॉर्मूले से a square minus b square से लिख सकता हूँ a square plus b, sorry a plus b into a minus b लिख सकता हूँ ना, उसी पे उसको ब्रेक करने जा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। तो x पे power four plus one by x पे पावर फोर लिख सकता हूँ, और दूसरी बार क्या लिख सकता हूँ, x पे power four minus one by x पे पावर फोर। अब उसको देखो ध्यान से, हम लिख सकते हैं x पे power four minus one by four, उसको भी ब्रेक कर सकता हूँ x square plus one by x square into x square minus one by x square, उसको भी ब्रेक कर सकता हूँ x plus one by x into x minus one by x, directly लिख दिया। जहां जहां ये वाला फॉर्मूला लगेगा हम अप्लाई करते चले गए डायरेक्टली, ठीक है। आगे बढ़ो क्योंकि हमें एग्जाम में इतना ही करना है। ध्यान से देखोगे x minus one by x कितना दिया गया है, रूट सिक्स। कॉमन सेंस देखो बताता हूँ, x minus one by x कितना दिया गया है, रूट सिक्स। अगर हमें x plus one by x निकालना है, सेम पावर प्लस में निकालना है, तो अंदर रूट इसका स्क्वायर छः और प्लस है तो यहाँ पे प्लस फोर ऐड कर दोगे तो छः प्लस चार यानी रूट टेन हो गया।
यानी ये कितना हो गया रूट टेन। आगे बढ़ने दो, ध्यान से देखो, एक्स स्क्वायर अगर ये पता है, ध्यान से देखो ये पता है, इसका पावर डबल करना है, x square plus one by x square, तो ये होता है के स्क्वायर माइनस टू, दस का स्क्वायर, इसका स्क्वायर दस माइनस टू यानी एट हो गया, तो ये कितना हो गया एट। अब फिर इसका पावर डबल करना है, x पे power four plus one by x पे पावर फोर, पावर डबल, तो वही के स्क्वायर माइनस टू, आठ का स्क्वायर सिक्सटी फोर माइनस टू यानी कितना हो गया सिक्सटी टू। बस मल्टीप्लाई कर दो, काम खत्म हो जाएगा। देखो मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, ध्यान से समझना। 480 प्लस सोलह, चार सौ अस्सी प्लस सोलह, आठ छके, सॉरी आठ छके अड़तालीस, चार सौ अस्सी प्लस सोलह फोर नाइन्टी सिक्स इंटू इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा रूट सिक्सटी, रूट सिक्सटी अंदर जाके बाहर निकल जाएगा रूट सिक्सटी, पंद्रह इंटू चार यानी टू इंटू पंद्रह, मल्टीप्लाई करोगे छः दूनी बारह, नौ दूनी अठारह एक उन्नीस, चार दूनी आठ एक नौ, इतना रूट फिफ्टीन आ जाएगा। कौन सा आंसर? Option number B. तो आसानी से कर लोगे। चलिए move to the next. Successive discount इतना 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 इक्विवेलेंट टू सिंगल डिस्काउंट। ध्यान से देखो, बारह परसेंट, बारह परसेंट चार तिया बारह, चार से पच्चीस, डिस्काउंट मतलब माइनस, यानी पच्चीस से कितना बाईस। सक्सेसिव लगा रहे हैं रेशियो मेथड। बीस परसेंट होता है वन बाई फाइव, निगेटिव यानी पाँच से चार। पच्चीस परसेंट होता है वन बाई फोर माइनस यानी चार से तीन। क्रॉस में अगर कोई भी चीज़ कैंसिल होता है कैंसिल कर लो, यानी वन ट्वेंटी फाइव पी हो गया, मल्टीप्लाई करोगे ये कितना हो गया सिक्सटी सिक्स। अब आ जाओ खुद सोचो, एक सौ पच्चीस की चीज़ को बेचा गया कितना में, ये होता है एमपी, ये होता है एसपी। एक सौ पच्चीस की चीज़ को बेचा गया इतना में, डिफरेंस कितना हो गया नाइन, ये बच्चा फिफ्टी नाइन का डिफरेंस। तो 59 का डिस्काउंट किस पे, 125 पे, परसेंटेज में करना है 100 से मल्टीप्लाई, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस, तो दो सौ प्लस छत्तीस two thirty six over five, five से पाँचों के बीस, पाँच सात पैंतीस, फोर्टी सेवन पॉइंट टू आएगा। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, C is the right answer. ठीक है, कैलकुलेशन आप चेक कर सकते हो, अकॉर्डिंग टू मी यही होगा, बाकी कहीं मिस्टेक होगा तो आप चेक कर सकते हैं। देखो ध्यान से साइन थीटा, देखो ध्यान से साइन थीटा दिया गया है four by five. Sine theta होता क्या है, पी बाई एच, तो बी क्या हो जाएगा, ट्रिपलेट से तीन चार पाँच ट्रिपलेट होता है तो three, tan theta, tan theta P by B यानी four by three, cot theta tan theta का अपोजिट यानी थ्री बाई फोर, एलसीएम कितना हो जाएगा सोलह माइनस नाइन अपॉन ट्वेल्व यानी कितना हो गया सेवन बाई ट्वेल्व, आसानी से आ गया। चलिए नेक्स्ट।
Ram sell a suitcase at suitcase to Mohan at a बीस percent profit, Mohan sell Shyam at a forty percent profit, Shyam पे इतना then what the what then the price at which Ram bought. Ram है, देखो राम के, लेट सपोज राम के पास सौ रुपए थे, उसने क्या कर दिया, बीस परसेंट प्रॉफिट पे बेच दिया श्याम को, सॉरी मोहन को। तो मोहन का बीस परसेंट प्रॉफिट यानी बीस यानी एक सौ बीस में बेचा। आगे बढ़ो, मोहन ने क्या किया, श्याम को बेच दिया, कितने परसेंट प्रॉफिट पे, चालीस परसेंट। चालीस परसेंट इसका कितना होगा, बारह चौ अड़तालीस, यानी वन सिक्सटी एट में बेचा किसको, श्याम को। श्याम ने उसको कितना में खरीदा, इतना में। श्याम की वैल्यू कितनी है, वन सिक्सटी एट, वन सिक्सटी एट की वैल्यू क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वन फोर थ्री जीरो है। हमें निकालना कितना है, राम की, राम कितना है सौ। अब देखो ध्यान से, कैंसिल करना है तो कैंसिल कर सकते हो। देखो ध्यान से, किससे मैं कैंसिल करूं, ध्यान से समझना, चार से कैंसिल कर लूं या चार से कर लो, तो चार चौके सोलह, चार दूनी आठ, चार से पच्चीस हो गया। आगे बढ़ें, दो से कैंसिल करोगे, दो से कितना हो जाएगा इक्कीस, दो से दो साते चौदह, दो इकाई दो, दो पाँच दस, यानी सेवन वन फाइव इंटू पच्चीस अपॉन इक्कीस। अब देखो बाकी किसी से नहीं कटेगा ना ये, तो नहीं कटेगा तो एग्जैक्ट आंसर तो आ नहीं सकता। ऑप्शन आंसर डेसिमल में आएगा, डेसिमल में आएगा तो एक ही ऑप्शन है, हम बिना कैलकुलेशन कर लेंगे, आंसर तक पहुंच जाएंगे। लेकिन फिर भी आपके माइंड में डाउट होगा, पच्चीस से मल्टीप्लाई कर लो ना, पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस कैरी हो गया बारह, पच्चीस पच्चीस दस तीस, तीस दो पच्चीस दस पैंतीस दो सैंतीस कैरी हो गया तीन, पच्चीस सात एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर और तीन एक सौ अठहत्तर। अब देखो ध्यान से, इक्कीस वाठा एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ कितना बचा एक सौ सात, इक्कीस पाँच एक सौ पंद्रह, एट्टी फाइव से स्टार्टिंग होना चाहिए, एट्टी सेवन से स्टार्टिंग है, एट्टी एट से स्टार्टिंग है, एट्टी सेवन से स्टार्टिंग है, एट्टी फाइव से एक ही स्टार्टिंग है, तो एट्टी फाइव से हम आगे बढ़ते जाएंगे। Option D is the right answer. तो सोल्व भी कर सकते हो। तो इस तरह से हमने ये पेपर भी सोल्व करा दिया आपको। देखो ध्यान से, जिन लोगों को पीडीएफ प्लस पीडीएफ सॉल्यूशन चाहिए वो क्या करोगे, टेलीग्राम ऐप ओपन करो अपना, टाइप करो वहां पे सर्च कर बॉक्स में at the rate real exam approach, ये जो लिखा हुआ है टाइप करो, आपको लोगो ये दिखाई देगा, आप ज्वाइन कर लोगे तो सारी पास्ट वीडियो, पीडीएफ, पीडीएफ सॉल्यूशन सभी मिल जाएंगे। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कर दिया करो, शेयर कर दो वीडियो को ताकि अदर लोगों को भी बेनिफिट मिले और मेरे भी चैनल का ग्रोथ हो सके। चैनल पे नए हो तो नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। चलिए यहीं पे एंड अप करते हैं सेशन को। Thank you, bye bye.